तो इस वीडियो में हम Flipkart Axis bank credit card का कंप्लीट रिव्यू करेंगे। Flipkart Axis bank credit card use किए हुए मुझे करीब करीब छः महीने हो चुके हैं, तो अब मैं आपको इस क्रेडिट कार्ड के बारे में अच्छे से गाइड कर सकता हूँ। इसमें मैं इसके एलिजिबिलिटी, बेनिफिट्स और चार्जेज के बारे में डिटेल में जानेंगे। तो सबसे पहले मैं अगर बात कर लूँ इसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की, यानी कि इस Flipkart Axis bank credit card के एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, तो आपके जो एज है वो 18 साल से ज़्यादा होने चाहिए और 70 साल से कम, यानी कि 18 साल से 70 साल के बीच में होने चाहिए। अगर आप सैलरीड पर्सन है तो आपके सैलरी पर मंथ पंद्रह हज़ार और अगर आप सेल्फ एम्प्लॉय है तो आपके सैलरी तीस हज़ार होना चाहिए। पर ये बस कहने की बात है, आपको सिर्फ आधार कार्ड और पैन कार्ड के डिटेल पे, यानी कि अगर आपका सिविल स्कोर अच्छा है तो आपका क्रेडिट कार्ड अप्रूव कर दिया जाता है। मेरे पास भी ये क्रेडिट कार्ड है तो मुझसे ये कोई भी Salary Slip या कोई भी जो है वो डिटेल नहीं मांगा गया था। तो ये बस कहने की बात है कि आपके इनकम इतने होने चाहिए। बाकी बात कर ले इसके वेलकम बेनिफिट्स की, तो वेलकम बेनिफिट आपको मिलते हैं ग्यारह सौ रुपये। तो यहाँ पे बहुत सारे लोग कंफ्यूज होते हैं कि बहुत सारे को जो है वो एक हज़ार रुपये दिखा रहे होते हैं और उसको पाँच सौ रुपये मिलते हैं फर्स्ट शॉपिंग के बाद, और वो बहुत क्वेश्चंस करते हैं कि भाई मेरा पाँच सौ रुपये कहाँ गया। तो इसके टर्म और कंडीशन वो सही से पढ़ते नहीं, इसीलिए कंफ्यूज होते हैं। इसके दो टर्म और कंडीशन है। पहला, पाँच सौ रुपये आपको तब मिलेंगे जब आपको ये फिजिकल कार्ड मिल जाता है, उसके बाद पहली शॉपिंग आप कर लेते हैं, तो पहली शॉपिंग के तीन से चार दिन के बाद आपको जो है पाँच सौ रुपये का गिफ्ट कार्ड आपके फ्लिपकार्ट अकाउंट में ऐड कर दिए जाते हैं। जिस मोबाइल नंबर से आपने एक्सिस बैंक को यानी कि एक्सिस बैंक क्रेडिट कार्ड लिया है और उसी मोबाइल नंबर से आपने फ्लिपकार्ट अकाउंट अकाउंट ओपन किया है, तो उसी अकाउंट में आपको पाँच सौ रुपये ऐड कर दिए जाएंगे। और दूसरा पाँच सौ रुपये जो है वो जब आप मिंत्रा पे शॉपिंग करेंगे, यानी कि मिंत्रा पे जो शॉपिंग करेंगे तो वहाँ पे आपको पंद्रह परसेंट का कैशबैक मिलेगा और मैक्सिमम कैशबैक जो है वो पाँच सौ रुपये का होगा। यानी कि मान लो कि आपने मिंत्रा पे पाँच सौ रुपये का शॉपिंग किया तो इसका पंद्रह परसेंट निकाल लेना, तो पंद्रह परसेंट जैसे आप निकालेंगे तो ये पचहत्तर रुपये हो जाते हैं। वन टाइम ही मिलेगा, ऐसा नहीं कि धीरे धीरे करके पाँच सौ रुपये मिलेंगे। अगर एक, एक बार आपने पाँच सौ रुपये की शॉपिंग किया तो पचहत्तर रुपये ही मिलेंगे। तो पाँच सौ रुपये आपको ये वाले मिले और पचहत्तर रुपये ये वाले मिले, तो टोटल आपको जो है पाँच सौ पचहत्तर ही मिलेंगे। लेकिन आपने मिंत्रा पे शॉपिंग कर लिया करीब करीब पैंतीस सौ रुपये का, तो इसका अगर आप पंद्रह परसेंट निकालेंगे तो ये जो है अप्रोक्सीमेटली पाँच सौ रुपये के आसपास आ जाएंगे। तो ये पाँच सौ का गिफ्ट वाउचर और ये पाँच सौ का गिफ्ट वाउचर दोनों ही आपको फ्लिपकार्ट अकाउंट में ऐड कर दिए जाएंगे। तो टोटल वही आपको जो है एक हज़ार रुपये दिखा रहा होता है। तो इसका मतलब है कि आपको फ्लिपकार्ट पे भी शॉपिंग करना पड़ेगा और मिंत्रा पे भी शॉपिंग करना पड़ेगा, तभी आपको हज़ार रुपये का डिस्काउंट मिलेगा। तो ये था टोटल इसके बारे में जो बहुत सारे लोग कंफ्यूज होते हैं कि मुझे पाँच सौ रुपये नहीं मिला। Many other welcome benefit from Myntra and Swiggy, तो मैं आगे बात कर लेता हूँ। पाँच पाँच परसेंट का कैशबैक आपको मिलेगा मिंत्रा पे और फ्लिपकार्ट पे। अनलिमिटेड कैशबैक है, इसमें कोई भी लिमिटेशन नहीं है, आप जितने का शॉपिंग करेंगे उतने पाँच परसेंट का कैशबैक आपको मिलेगा। इसके बाद चार परसेंट का कैशबैक इनके जो पार्टनर वेबसाइट है जिसके साथ इसने टाई अप किया है उस पर मिलेगा। जैसे कि पहला स्विगी आता है, ऊबर आता है, पीवीआर आता है और क्योर डॉट फिट आता है। तो इन चार वेबसाइट पे भी आपको चार परसेंट का कैशबैक मिलेगा। और इसके अलावा आप कहीं भी इस क्रेडिट कार्ड को यूज करते हैं ऑनलाइन ऑफलाइन, तो हर जगह आपको जो है वो 1.5 परसेंट का कैशबैक मिलेगा। तो ये काफ़ी अच्छा है क्योंकि मोस्टली जो क्रेडिट कार्ड होते हैं वो वन परसेंट का ही कैशबैक देते हैं, ये 1.5 परसेंट का कैशबैक दे रहा है। इसमें कुछ फ्यू एग्जाम्पशन है, वो आगे मैं आपको बताऊंगा कि कहाँ कहाँ आपको कैशबैक नहीं मिलेगा। इसके बाद आपको यहाँ पे चार कॉम्प्लीमेंट्री लॉन्च एक्सेस मिलते हैं इन इंडिया, यानी कि आप कह सकते हो कि ये नेशनल आपको मिलता है, इंटरनेशनल नहीं मिलता है। इसके बाद एक परसेंट का आपको फ्यूल सरचार्ज वेवर मिलता है। कंडीशन ये है कि आपने जो फ्यूल भरवाया है वो 400 से ऊपर का और 4000 से नीचे का होना चाहिए और मैक्सिमम आपको जो है एक मंथ में चार सौ रुपये का फ्यूल सरचार्ज वेवर मिलेगा। आगे मैं इसकी बात कर लूँ कि कहाँ कहाँ आपको ये वाले जो है फ्यूल एग्जम्पशन जो था कि कैशबैक आपको नहीं मिलेगा, वो ये है कि बहुत सारे यहाँ पे आपको अगर आपने गिफ्ट कार्ड में ऐड किया फ्लिपकार्ट और मिंत्रा के गिफ्ट कार्ड में या टू गुड के गिफ्ट कार्ड में, या फिर आपने परचेज को ईएमआई में कन्वर्ट कर दिया, जो भी आपने शॉपिंग किया उसको ईएमआई में, या वॉलेट में पैसे ऐड किया, या गोल्ड आइटम परचेज किया, कैश निकाला एटीएम से जाके, या फिर आपने जो दूसरा क्रेडिट कार्ड था उसका पेमेंट किया इस क्रेडिट कार्ड को यूज करके, और बहुत सारे जो फीस होते हैं coaching fees, tuition fees, college fees, वहाँ इस क्रेडिट कार्ड को यूज करते हैं तो आपको कोई भी कैशबैक देखने को नहीं मिलता है। यानी कि जितना आपने खर्च किया है उतना ही आपका बिल जनरेट होके आएगा अगले महीने और एक रुपये भी कैशबैक नहीं मिलेगा। आगे मैं बात कर लूँ इसके ट्रैवल की, तो मैंने पहले ही बताया आपको चार कॉम्प्लीमेंट्री डोमेस्टिक लॉन्च एक्सेस मिलते हैं। ध्यान रखना डोमेस्टिक मिलते हैं ना कि इंटरनेशनल। और डोमेस्टिक में भी कुछ स्पेसिफिक आपको ही जो एयरपोर्ट है उसी पे आपको ये डोमेस्टिक लॉन्च एक्सेस मिलते हैं, ऐसा नहीं कि इंडिया के सारे एयरपोर्ट पे आपको मिलेंगे। इस पे मैंने एक डिटेल वीडियो बनाया है, मैं इस वीडियो के आखिरी में उसका लिंक डाल दूंगा, आप उस वीडियो को देखना कि ये डोमेस्टिक लॉन्च एक्सेस आपको कौन-कौन से एयरपोर्ट पे मिलेंगे। इसके बाद आपको जो है चार परसेंट का जो है ऊबर पे भी आप राइडिंग करते हो, ऊबर बुक करते हो और वहाँ पे अगर पेमेंट करते हो इस क्रेडिट कार्ड को यूज करके तो चार परसेंट का कैशबैक मिलता है। और यही है, एक साल में आप चार कम्प्लीमेंट्री लॉन्च एक्सेस ले सकते हैं और एक साल में आपको चार मिलता है तो एक क्वार्टर में यानी कि तीन महीने में एक मिलेगा, फिर तीन महीने अगले तीन महीने में एक, फिर अगले तीन महीने में एक, फिर अगले तीन महीने में एक, तो कुल मिला के एक एक करके ये चार लॉन्च एक्सेस मिलता है एक साल में। ऐसा नहीं कि आप एक साथ ही चार लॉन्च एक्सेस ले लो एक ही महीने में। तो ये इसके टर्म और कंडीशन है।
आगे मैं बात कर लूँ इसकी मूवी और डाइनिंग की, तो फ्लिपकार्ट ने सॉरी एक्सिस बैंक ने बहुत सारे होटल्स के साथ अलग अलग सिटीज़ में अपना टाई अप किया है, तो उसका लिस्ट आप गूगल पे जाके देख सकते हो। तो उन होटल पे जाके आप खाना खाते हो और उसका पेमेंट आप Flipkart Axis bank credit card से करते हो तो आपको जो है बीस परसेंट का सीधा सीधा कैशबैक मिल जाता है। और अगर आप पीवीआर का टिकट बुक करते हो फ्लिपकार्ट flipkart credit card को यूज करके तो भी आपको पीवीआर पे फोर परसेंट का सीधा सीधा कैशबैक देखने को मिल जाएगा। इसके बाद मैं आगे इसके चार्जेज की बात कर लूँ जो कि सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, तो वो कि ये आपको जो ज्वाइनिंग फ़ीस लेते हैं, यानी कि स्टार्टिंग में जैसे आप ज्वाइन करते हो तो आपको पाँच सौ रुपये का जो है वो चार्ज किया जाता है, प्लस अठारह परसेंट का जीएसटी, यानी कि टोटल पाँच सौ नब्बे रुपये। तो जैसे आप इस क्रेडिट कार्ड को लेके शॉपिंग करते हो, यानी कि फिजिकल कार्ड आपको मिल गया और आपने फर्स्ट शॉपिंग किया, तो फर्स्ट शॉपिंग का मान लो कि एक हज़ार का बिल आपने एक हज़ार का शॉपिंग किया तो उसमें पाँच सौ नब्बे रुपये ऐड होके आएंगे, आपको अलग से पेमेंट इसकी नहीं करना होता है, बिल में ही ऐड होके आ जाता है। तो टोटल आपको पंद्रह सौ नब्बे रुपये फर्स्ट टाइम पे करने पड़ेंगे अगर आप हज़ार रुपये की शॉपिंग करते हैं तो। इसके बाद रिन्यूअल फी जो होता है वो पाँच सौ रुपये प्लस नब्बे रुपये का जीएसटी, यानी कि पाँच सौ नब्बे रुपये लगता है। हालांकि फर्स्ट टाइम आपको पाँच सौ ही रुपये लगते हैं, इसमें एक साल का जो है एक साल आपका रिन्यूअल फीस इसी में आ जाता है, अगले साल से पाँच सौ नब्बे रुपये फिर देने होते हैं। तो हर साल आपको पाँच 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 सौ नब्बे पाँच सौ नब्बे ही देने होते हैं। बहुत सारे बहुत सारे का डाउट होता है कि पहली बार आपको पाँच सौ, ये वाले पाँच सौ और ये वाले पाँच सौ देने होते हैं, तो ऐसा कुछ भी नहीं है, पहली बार सिर्फ यही पाँच सौ देने होते हैं, ये वाले पाँच सौ अगले साल से देने होते हैं। इसके बाद जो है आप अगर दो लाख का शॉपिंग कर लेते हैं इस क्रेडिट कार्ड को यूज करके एक साल में, तो आपका ये पाँच सौ नब्बे रुपये माफ़ कर दिए जाते हैं। इसके बाद यहाँ पे जो है आपको रिवॉर्ड रिडम्पशन फ़ी जो है कुछ भी नहीं लगता है, बिकॉज आप इसको रिडीम ही नहीं कर सकते, क्योंकि जो भी आपका कैशबैक मिलता है वो अगले बिल जब जनरेट होता है, यानी कि मान लो कि इस महीने आपने शॉपिंग किया और आपको जो है चार सौ रुपये का कैशबैक मिला, तो ये चार सौ रुपये दो साल तक वैलिड रहते हैं आपके Flipkart Axis bank credit card में। फिर मान लो कि आपने कभी शॉपिंग किया, एक हज़ार का शॉपिंग किया, तो उसमें से ऑटोमेटिक ये चार सौ रुपये माइनस होकर आपके छः सौ का बिल ही आएगा। तो इस तरीके से आपको कैशबैक मिलता है, आप इसको रिडीम नहीं कर सकते हैं। जब रिडीम नहीं कर सकते तो आपको चार्ज भी नहीं लगते हैं। इसके बाद फॉरेन करेंसी मार्कअप, यानी कि आप इंटरनेशनल कोई भी ट्रांजैक्शन करते हैं इस क्रेडिट कार्ड को यूज करके, जो कि स्पेशली डॉलर में होते हैं या किसी अलग कंट्री के उसके जो करेंसी होते हैं उसमें होते हैं, तो उसको आप एक्स्ट्रा आपको तीन पॉइंट पाँच परसेंट का जो है चार्ज देना पड़ता है, यानी कि आपके क्रेडिट कार्ड से एक्स्ट्रा तीन पॉइंट पाँच परसेंट कट होते हैं। अगर आप Flipkart Axis bank credit card को यूज करके कोई ईएमआई में कन्वर्ट करते हैं परचेज को, तो वहाँ पे आपको पर मंथ जो है वो तीन पॉइंट छः पाँच परसेंट का जो है वो इंटरेस्ट लिया जाता है, जो कि मंथली अगर आप इसको बारह से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ जाता है बावन पॉइंट छियासी परसेंट एनुअली आपको जो है इंटरेस्ट लगता है, जो कि काफ़ी ज़्यादा होता है। ये सेम टू सेम चार्ज तब भी लगता है जब आपका कोई बिल जनरेट होके आया है और आपने उस बिल को टाइमली पेमेंट नहीं किया है, तब पर भी आपको जो है यही चार्ज इंटरेस्ट लगते हैं जिस दिन से आपका बिल मिस होता है उसी दिन से। और ये सेम इंटरेस्ट और चार्ज आपको तब भी लगाए जाते हैं अगर आपने ओवर लिमिट फैसिलिटी को ले रखा है या फिर आपने ओवर लिमिट फैसिलिटी को यूज कर लिया जितना आपका लिमिट था उससे ज़्यादा, तो उस ओवर लिमिट पे भी आपको इतना ही चार्ज लगाया जाता है, यानी कि तीन पॉइंट छः पाँच परसेंट पर महीने के हिसाब से। इसके बाद अगर आप एटीएम से पैसे निकालते हैं तो सीधा-सीधा आपको जो है पाँच सौ रुपये प्लस नब्बे रुपये का जीएसटी, यानी कि पाँच सौ नब्बे रुपये कट हो जाते हैं। तो एटीएम से तो बिल्कुल भी पैसा ना निकाले। जितना भी आपने पैसा निकाला है उसका 2.5% निकालते हैं। अगर वो 500 से कम आ रहे हैं तो फिर भी आपको 500 लगेंगे, और अगर 2.5% पाँच सौ से ज़्यादा आ रहे हैं तो फिर 2.5% रूल को ही ये फॉलो करते हैं। पर मिनिमम आपको पाँच सौ नब्बे रुपये तो लगता ही है। यहाँ पे भी मैंने बताना भूल गया, यहाँ भी आपको जो भी इंटरेस्ट लगता है उस इंटरेस्ट के ऊपर भी आपको 18% का एक्स्ट्रा जीएसटी लगा करके पे करना होता है बैंक को। इसके बाद फ्यूल सरचार्ज वेवर मैंने पहले बता दिया, वन परसेंट का मिलता है। मिनिमम आपको जो है 400 का तेल भरवाना पड़ेगा और 4000 से कम का होना चाहिए, और पर मंथ जो है आपको चार सौ रुपये का फ्यूल सरचार्ज वेवर मिलेगा। तो ये बहुत ज़्यादा है, बहुत सारे में तो पचास रुपये सौ रुपये ही होते हैं मंथली फ्यूल सरचार्ज वेवर, यहाँ पे चार सौ रुपये है, तो ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। इसके बाद अगर आप एड ऑन कार्ड लेते हैं, इस कार्ड पे कोई अलग कार्ड लेना चाहते हैं जो कि आपके फैमिली फ्रेंड या किसी का भी हो, उसका एज पंद्रह साल से ज़्यादा होना चाहिए, और तो उस पर कोई भी एक्स्ट्रा चार्ज नहीं लगता है। और अगर आपका कार्ड गुम हो जाता है यानी कि खो जाता है और अगर आप न्यू कार्ड मंगवाना चाहते हैं तो उस पर भी आपको कोई चार्ज नहीं लगता है। आप एप्लीकेशन में जाके, फ्लिपकार्ट एप्लीकेशन में जाके एक नए कार्ड का रिक्वेस्ट डाल सकते हैं। इसके बाद मैं आगे बात कर लूँ, इसका जो क्रेडिट लिमिट है वो कितना मिलता है, तो मिनिमम आपको जो है पंद्रह हज़ार मिलता है और मैक्सिमम आपका जो क्रेडिट लिमिट है वो पाँच लाख तक भी जा सकता है। तो इस बातों का भी ध्यान रखें, अगर आपने अप्लाई किया है और अप्रूव हो गया है तो मिनिमम पंद्रह हज़ार तो मिलेगा ही, मैक्सिमम का कोई लिमिट नहीं होता है, पाँच लाख तक भी जा सकता है। इसके बाद अगला क्वेश्चन आता है कि हम इसको अप्लाई कैसे करें। तो अप्लाई करने के लिए मैंने डिस्क्रिप्शन में एक लिंक डाल दिया है, उस लिंक के थ्रू जाके आप इस क्रेडिट कार्ड को अप्लाई करना। चांसेज आर 90% या इससे भी ज़्यादा कि आपका जो Flipkart Axis bank credit card है वो अप्रूव कर दिए जाएंगे, क्योंकि इस महीने में मैंने ये देखा है कि ये जो क्रेडिट कार्ड है specially Flipkart Axis bank credit card वो काफ़ी ज़्यादा अप्रूव किए जा रहे हैं। और अगर Flipkart Axis bank credit card के अलावा भी कोई और क्रेडिट कार्ड आप लेना चाहते हैं जो कि 2023 में सबसे ज़्यादा अप्रूव किए जा रहे हैं, या फिर यूँ कहें कि वो क्रेडिट कार्ड ट्रेंडिंग पे अभी चल रहा है, तो उसमें से टॉप फाइव जो क्रेडिट कार्ड है उसका लिस्ट मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन दोनों ही जगह डाल दिया है, तो आप वहां एक बार चेकआउट जरूर कर सकते हैं। बाकी इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी डाउट है, क्योंकि इस क्रेडिट कार्ड को मैं पर्सनली काफ़ी यूज करता हूं, तो इस क्रेडिट कार्ड से रिलेटेड कोई भी डाउट होगा तो पक्का मैं उसको सॉल्व कर दूंगा। आप कमेंट सेक्शन में पूछना, मैं वहां पे सबके कमेंट का रिप्लाई करता हूं। बाकी इस इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना इसी तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।